कानपुर खंड स्नातक और शिक्षा विधान परिषद निर्वाचन 2023 के लिए प्रत्याशियों ने अपने नामांकन के पर्चों को दाखिल किया। मंडलायुक्त कार्यालय में बने नामांकन कक्षों में पहुंचकर आज प्रत्याशियों ने पर्चे भरे। वहीं कड़ी सुरक्षा के बीच भाजपा से तीसरी बार MLC उम्मीदवार अरुण पाठक ने अपना पहला पर्चा दाखिल किया। इस दौरान शिक्षक के लिए शिक्षक संघ के हेमराज सिंह गौर ने भी अपना नामांकन पर्चा भरा।
मैं UttarPradesh माध्यमिक शिक्षक संघ का अधिकृत प्रत्याशी हूँ। हमारे अध्यक्ष माननीय सुरेश त्रिपाठी सुरेश कुमार त्रिपाठी जी शिक्षक दल के नेता हमारे साथ में हैं और आपके द्वारा मुझे जो टिकट दिया गया मैं उसके रूप में आज नामांकन करा रहा हूँ। हमारी पुरानी पेंशन बहाली, वित्तविहीन के शिक्षक साथियों को समान कार्य के लिए समान वेतन दिलाना और उनकी सेवा शर्तें लागू कराना और हमारा जो चिकित्सीय निःशुल्क शिक्षा मिलने के को, को लेकर के हम लोग नामांकन कराते हैं।
बीजेपी से MLC सीट के लिए अरुण पाठक जी ने नामांकन अप्लाई कर दिया है और वो इस वक्त हमारे साथ है। आइए उनसे बात करते हैं, इस बार किन मुद्दों को लेकर आए हैं?
नहीं, मुद्दे तो वही है, मुद्दे जो पहले 2017 के पहले यहाँ पर थे। यहाँ पर दो हज़ार सत्रह के पहले प्रदेश में भ्रष्टाचार था, अपराधी फ्री थे और आम जनता को सरकार का इस्तकबाल नहीं था। 2017 के बाद प्रदेश सरकार के रूप में और 2014 के बाद केंद्र सरकार के रूप में जिस प्रकार से विकास की गंगा UttarPradesh में बही है, बेरोजगारों को रोजगार मिला है और बहुत सारी नौकरियां जो खाली पड़ी थी उनको भरने का काम किया गया है। एक अच्छा माहौल, नई शिक्षा नीति को लागू करने की बात हो रही है। मैं इन सब चीज़ों को लेकर और एक आजकल प्रबुद्ध जन क्या चाहता है कि एक पारदर्शी सरकार हो, एक इस्तकबाल वाली सरकार हो, अपराधियों को जेल के के पीछे पहुंचाने वाली सरकार हो। इस इन सभी मुद्दों को लेकर हम लोग जनता के बीच में जाने वाले हैं। और जिस प्रकार जनता ने दो चुनावों में हाथों हाथ लिया था और जिस पर आपकी जो उत्साह है जनता का, मैं आपको आश्वस्त करना चाहता हूं कि फिर एक बार भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं के बलबूते, समर्थकों के बलबूते और हमारे जो मार्गदर्शक हैं उनके बलबूते हम एक बड़ी जीत को जीत दर्ज करेंगे।
आपने बताया कि निन्यानवे साल का रिकॉर्ड टूटा है इस बार और इससे पहले भी कई बार इस तरीके के रिकॉर्ड टूटते चले आए, तो फिर शिक्षा के क्षेत्र में क्या कुछ करेंगे, क्योंकि रिकॉर्ड तो बहुत से टूट रहे हैं।
इस शिक्षा के क्षेत्र में आपने कायाकल्प देखा होगा, बेसिक शिक्षा में हुआ है, माध्यमिक शिक्षा में इतनी भर्तियाँ हुई हैं और जो एक ट्रांसफ़र की व्यवसाय चलता था उस ट्रांसफ़र को बंद किया गया है। बहुत सारी नियुक्तियाँ हुई हैं, सिक्सटी नाइन थाउजेंड की नियुक्तियाँ हुई थी, उनमें नियुक्तियाँ हुई हैं। और एक, एक नया शिक्षा, लोग सरकारी स्कूल में अपने बच्चों को पढ़ाना चाहे, वो एक माहौल पैदा किया गया है योगी जी के नेतृत्व में। ये एक बहुत बड़ा परिवर्तन है।
बच्चों के लिए क्या कुछ है? हालांकि स्नातक को लेकर कहीं ना कहीं बच्चों में अभी जो संशय है वो बना हुआ है।
नहीं, स्नातक लोग के मैं आपके प्रश्न का अभिप्राय नहीं समझ पाया। आ, जो भी पहले स्नातक लोग भटका करते थे, दौड़ा करते थे, परेशान हुआ करते थे, अच्छे प्रकार से उनकी सभी समस्याओं को दूर किया जा रहा है और उनको पढ़ाई का एक अच्छा माहौल मिले, इसका प्रयास किया जा रहा है।
तो ये थे हमारे साथ MLC अरुण पाठक, जिनका कहना है कि अब वो शिक्षा के क्षेत्र में बहुत अच्छे अच्छे कार्य योजनाएं लेके आएंगे और उन्हें धरातल पर उतारेंगे। वीडियो जर्नलिस्ट नीरू मिश्रा के साथ सारिका गुप्ता, JMD news.
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमें लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें ताकि हर खबर का अपडेट आप तक पहुंचे तुरंत। आप हमें Insta, Twitter और Facebook पर भी फॉलो कर सकते हैं। हमारी आईडी है at the rate J M D news flash.